इस वक्त मैं मौजूद हूं देवभूमि हिमाचल में और हिमाचल में नवंबर में इसी साल चुनाव होने हैं। चुनावी गर्मी बढ़ गई है और इसी पर ज़्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ हिमाचल के मुख्यमंत्री jairam thakur जी हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका Zee Hindustan में।
Thank you, thank you.
Sir, एक तरफ aam aadmi party के ऊपर दिल्ली में छापे पड़ते हैं, सीबीआई का छापा, ईडी का छापा। मनीष सिसोदिया के घर के बाहर हम लोग मौजूद थे, वो निकल रहे थे घर से बाहर, चेहरे पे सिकन नहीं दिखाई दी, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी हमें रोकने की कोशिश कर रही है। 2024 में मोदी जी का विकल्प केजरीवाल हैं और लगातार जिस तरीके से हम गुजरात में और हिमाचल में बढ़ रहे हैं, इसके वजह से भारतीय जनता पार्टी की हालत खराब।
देखिए, उनके चेहरे पर शिकन थी या नहीं थी वो आपने देखी होगी, लेकिन हम हर जगह देखें कि वो बहुत निराश हैं, हताश हैं, परेशान हैं। कारण है कि बहुत बड़ी उम्मीद उनने लगा दी। दिल्ली में सरकार बन गई, पंजाब में सरकार बन गई और सरकार बनने के बाद, पंजाब की सरकार के बाद ऐसा मान के चल रहे थे कि अब तो देश ही उनका हो गया। उनको इस बात को समझना चाहिए कि पंजाब की एक परिस्थिति अलग तरह की रही होगी और इस तरह से जब उम्मीदें इतने ज़्यादा पाल लेंगे तो निश्चित रूप से निराशा हताशा होगी।
हम्म,
और Himachal Pradesh में तो उस पार्टी के बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाह रहा हूँ, अभी उसका उसका है ही कुछ नहीं।
हम्म,
कारण क्योंकि हिमाचल तीसरे दल को कभी स्वीकार करता नहीं है।
हम्म, हम्म,
हिमाचल का एक अपना एक स्वभाव है। और दूसरी बात, जो रही सही कसर उन्होंने अपने बातचीत के तरीके से निकाल दी उनके नेताओं ने, जिस तरह से उनने आते ही यहाँ पर गालियाँ गलौ, गाली गलौज दे करके बात करना शुरू कर दिया, इस बात को हिमाचल स्वीकार नहीं करता।
जी।
और दूसरी बात, जहाँ उनके अपने मामले हैं, उन्हें अपने मसले हैं जिनमें वो उलझ करके रह गए हैं, वो सारी दुनिया जान रही है।
हम्म,
अब सारी बातों पर जो पर्दा उठ रहा है, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ने की बात आ रही थी, आज कहाँ है आ, वो जो उनके Himachal Pradesh के जो पहले प्रभारी थे सत्येंद्र जैन,
हम्म, हम्म,
ये भी एक प्रश्न खड़ा है उनके सामने, उनका जवाब देना होगा सारी बात को लेकर के।
हम्म,
और उसके बाद मैंने सिसोदिया के जो एक्साइज पॉलिसी को लेकर के बहुत ज़्यादा जो मानते थे, चर्चा करते थे कि बहुत अच्छा किया है उन लोगों ने, उसमें क्या चीज़ें निकली।
हम्म,
लेफ्टिनेंट गवर्नर ने बड़ा साफ संदेश दिया है कि इस मामले में सीबीआई की जांच अपेक्षित है, होनी चाहिए।
हम्म,
तो जांच अगर हो रही है तो परेशान नहीं होना चाहिए। और दूसरी बात, इन सारी चीज़ों को हिमाचल के चुनाव के साथ जोड़ना मैं समझता हूँ कि वो कतई ठीक नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म,
चुनाव अपनी प्रक्रिया के माध्यम से हो रहा है, लेकिन इनकी ये जो सारी घटनाओं का क्रम जो घटित हो रहा है वो इनके अपने कारनामों की वजह से हो रहा है।
हम्म, हम्म।
इसलिए
अच्छा सर, सर एक चीज़ बताइए कि प्रधानमंत्री ने 15 अगस्त के दिन लाल किले से कहा कि रेवड़ी कल्चर इस देश में बंद होना चाहिए। रेवड़ी कल्चर यानी कि जिस तरीके से aam aadmi party के मुखिया अरविंद केजरीवाल कहते हैं कि बिजली फ्री, शिक्षा फ्री और बहुत सारी चीज़ें फ्री करते हैं, वैसे ही हिमाचल में भी वो घोषणा करने जा रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया है कि हिमाचल में स्कूली शिक्षा फ्री होनी चाहिए क्योंकि हिमाचल के जो सरकारी स्कूल हैं उनकी हालत बद से बदतर है, यहाँ पर करप्शन है। और दूसरा, यहाँ पर बिजली भी फ्री की जा सकती है। रेवड़ी कल्चर फिर से शुरू।
देखिए, जो उनका मॉडल है वो मॉडल Himachal Pradesh में कभी संभव ही नहीं है। ठीक है, रियायत देने की बात आती है, हमने घोषणा की है कुछ और हमने जो कमिटमेंट की है वो रियायत की तौर पर कि एक वर्ग को राहत देने का, राहत देना विषय एक चीज़ होती है, लेकिन ये भी मुफ्त वो भी मुफ्त सब कुछ मुफ्त, ये कल्चर जो है पूरे देश के लिए खतरनाक है। मैं इस बात को बिल्कुल साफ कह रहा हूँ। और ऐसे में जिस प्रकार से उनने जो पंजाब में जो कहा है, क्या पंजाब में जो कहा है वो कर पा रहे हैं? कभी भगवंत मान से पूछ लीजिए, उनको उनको कहिए कि भी उनके अपने मुख्यमंत्री से पूछ तो लीजिए किस हालात में है वो। और हर हर महीने में उनके सामने जो तनख्वाह देने का एक प्रश्न चिन्ह खड़ा हो रहा है कि कर्मचारियों को तनख्वाह देने का, और डेवलपमेंट के सारे प्रोजेक्ट जो है वो स्टैंड स्टिल हो गए वहाँ पर पंजाब में। ये स्थिति है वहाँ पर।
अच्छा, ये सब तो ठीक है, जातिगत राजनीति भी शुरू हो गई है हिमाचल में। जातिगत यानी कि मैं कहूँ, उन्होंने कहा कि हम महाराणा प्रताप के वंशज हैं, उधर बोल रहे थे कि हम किसी और के वंशज हैं पंजाब में, हिमाचल में कहे कि महाराणा प्रताप के वंशज, यानी कि ठाकुर कार्ड यहाँ पर भी खेलना शुरू कर दिया। आप भी jairam thakur हैं, लगता है कि कुछ असर होगा इसका?
देखिए, हिमाचल के ठाकुर जो है वो इन सारी चीज़ों में नहीं जाते हैं और जाति के Himachal Pradesh में जाति के आधार पर बहुत ज़्यादा Himachal Pradesh में असर नहीं पड़ता। हिमाचल एक ऐसा राज्य है जहां जातीय आधार पर न टिकट दिए जाते हैं, न जातीय आधार पर चुनाव लड़े जाते हैं, न जातीय आधार पर लोग वोट देते हैं। हिमाचल एक बहुत अलग तरह का, ये दूसरे स्टेट के कॉन्सेप्ट हो सकते हैं। मैं दूसरे बड़े सारे प्रदेश ऐसे हैं कि जहाँ पर जाति समीकरण बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, लेकिन Himachal Pradesh में इन सारी चीज़ों से उठ करके काम किया हुआ है। और आज की तारीख में भी Himachal Pradesh में जातीय समीकरण के आधार पर बहुत ज़्यादा राजनीति नहीं होती है। थोड़ी बहुत कुछ लोग करते होंगे तो करते होंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा राजनीति नहीं चलती है। मुद्दों की राजनीति होती है। छोटा प्रदेश है, जागरूक प्रदेश है और बहुत एडवांस्ड है पॉलिटिक पॉलिटिकल फील्ड में। सारे चीज़ों को बहुत बारीकी से हिमाचल का नागरिक देखता है।
सर, उत्तर प्रदेश के चुनाव में हम लोग थे, पूरा का पूरा चुनाव महिला सुरक्षा और कानून व्यवस्था पर केंद्रित हो गया। चला तो बहुत कुछ, ना जाति ना धर्म ना राम मंदिर, कुछ काम नहीं आया। सिर्फ और सिर्फ खास करके अगर पश्चिम की बात कर लें तो वहाँ पर कानून व्यवस्था और महिला सुरक्षा पर वोटिंग्स हुई। यहाँ पर ऐसा क्या होने वाला है जिसके ऊपर वोटिंग होगी?
देखिए, मैं ये किसी एक मुद्दे पर नहीं मैं कहूँगा। मैं कहूँगा कि हाँ, महिला सुरक्षा की दृष्टि से महिला को आगे प्रोत्साहित करने के लिए आ, हमने जो Himachal Pradesh में काम किया वो आज से पहले किसी सरकार ने नहीं किया। लेकिन फिर भी उसके बावजूद महिला सशक्तिकरण एक मुद्दा है Himachal Pradesh में, जिस मुद्दे में हमने काम किया है, जिसमें हमने एक नहीं अनेक इनिशिएटिव लिए हैं महिला सशक्तिकरण की दृष्टि से, और उसमें Himachal Pradesh में उस चीज़ का असर है। लेकिन उसके बावजूद दूसरे जितने भी वर्ग है सभी के सभी वर्ग को हमने किसी न किसी रूप में उनके लिए भी काम किया है, और सब वर्ग मिल करके हमको सहयोग करें, मदद करें और हम मिल करके काम करें, मिल करके रहें।
अच्छा सर, पाँच साल आपकी सरकार चली, जब भी सरकार चलती है, अगली बार जब चुनाव आता है तो एंटी इनकम्बेंसी का माहौल बनता है। आपको लग रहा है यहाँ पर एंटी इनकम्बेंसी का माहौल कुछ बनेगा?
देखिए, हर चुनाव में हर चुनाव में एंटी इनकम्बेंसी गवर्नमेंट के अगेंस्ट होती है और जिसको बड़े हथियार के रूप में विपक्ष वाले इस्तेमाल करते हैं। अब की बार भी कांग्रेस के पास और कुछ नहीं है, यही है कि कि हम जो लोग नाराज़ हैं, निराश हैं, किसी कारण से उनके काम नहीं हो पाए और उन लोगों को उनको बीच में मुद्दा बनाने की कोशिश की जा रही है कि ताकि हम उनकी नाराज़गी का लाभ ले सके राजनीतिक दृष्टि से। मैं समझता हूं कि अपनी स्ट्रेटजी प्लानिंग के हिसाब से वो काम कर रहे हैं, वो करते रहे, मुझे हमें उसमें कुछ नहीं कहना। लेकिन फिर भी ये आप मान करके चलिए कि Himachal Pradesh में इतनी बड़ी एंटी इनकम्बेंसी नहीं है। गवर्नमेंट ने अच्छी तरह से काम किया है, ईमानदारी से काम किया है। उन सारी बातों को लोगों के सामने जब हम रखते हैं तो लोग सहयोग देने के लिए आगे आ रहे हैं।
सर, हिमाचल में राजनीतिक पार्टी में किस राजनीतिक पार्टी को आप अपना कंपटीटर मानते हैं चुनाव में?
देखिए, मुकाबला तो जो हकीकत है वो है, हमारा कांग्रेस के साथ मुकाबला होता है।
कांग्रेस के आनंद शर्मा है, हिमाचल संचालन समिति के अध्यक्ष थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। उन्होंने कहा कि मेरी बात को गंभीरता से नहीं लिया जाता, मेरी बात नहीं सुनी जाती। अभी से कांग्रेस में सर बिखराव हो गया।
देखिए, कांग्रेस पार्टी में बिखराव पूरे देश भर में हुआ है और यहाँ पर भी आपने देखा होगा कि प्रदेश में इनके वर्किंग प्रेसिडेंट कांग्रेस पार्टी के छोड़ करके हमारी पार्टी में शामिल हो गए, विधायक हैं वो, ओबीसी के बड़े लीडर हैं। इनके वाइस प्रेसिडेंट स्टेट के एमएलए जो है लखविंदर राणा, वो भी हमारी पार्टी में शामिल हो गए। पवन काजल और ये लखविंदर राणा दोनों हमारी पार्टी में शामिल हुए। तो इसका मतलब ये पूरे देश भर में बिखराव चल रहा है, Himachal Pradesh में भी चल रहा है। और ख़ास तौर से आनंद शर्मा जैसे जो बहुत सीनियर, जो कांग्रेस पार्टी में बहुत स्ट्रेटजी बनाने में भूमिका निभाते रहे हैं, उनको हाशिए पर करना, नज़रअंदाज करना, उनका कहा, उनका कहना यह कि हमें पूछा नहीं जा रहा, हमारा इन्वॉल्वमेंट नहीं लिया जा रहा है, मैं कांग्रेस का हूँ लेकिन फिर भी उसके बावजूद हमारे साथ इस प्रकार का व्यवहार हमको पूछने की आवश्यकता महसूस नहीं हो रही है। तो अपनी नाराज़गी जाहिर करते हुए उन्हें जो जिम्मेवारी उनको दी थी चुनाव की दृष्टि से उसने उससे उन्हें त्याग पत्र दे दिया।
अच्छा सर, आखिरी सवाल है सर मेरा कि इस बार आपको क्या लगता है, इस बार के चुनाव में आप कितनी सीटों के साथ सरकार बनाएंगे?
हम सरकार बनाएंगे, आराम से सरकार बनाएंगे और रिवाज बदलेंगे। हिमाचल में
सर सीट जानना चाहेंगे, क्योंकि देखिए हर बार ये होता है कि आपकी बार 300 पार, आपकी बार 200 पार, अलग अलग राज्यों में, तो हिमाचल में आपकी बार कितने कितना पार?
नहीं, देखिए देखिए हमारे लिए देखिए एक बात मान के चलना पड़े, हमारी सरकार जो है वो 44 सीट्स आई थी, दो हमको इंडिपेंडेंट के सपोर्ट मिला, 46 से चली और उसके बाद अभी नई एडिशन हो गई, नई एडिशन हो गई, दो एमएलए हमारे साथ और सीटिंग एमएलए जो हमारे साथ जुड़ गए, हम बढ़ते जा रहे हैं। चुनाव के नज़दीक हो करके भी हम बढ़ते जा रहे हैं सीटिंग एमएलए के हिसाब से। तो मैं समझता हूँ ये 50 से पार आंकड़ा जाएगा।
बहुत धन्यवाद सर हमसे बातचीत करने के लिए। तो आप सुन रहे थे हिमाचल के मुख्यमंत्री jairam thakur जी को किस तरीके से इन्होंने बेबाकी से हमारे हर सवाल का जवाब दिया। इनका ये कहना है कि मुख्य तौर पर अगर हम किसी को कंपटीटर यहाँ पर मानते हैं तो कांग्रेस को, aam aadmi party को यहाँ पर कोई नहीं जानता और कोई उनका बैकग्राउंड नहीं है पॉलिटिकल। हिमाचल से कैमरामैन प्रमोद के साथ अभिषेक दुबे, सी मीडिया।